Hey guys, welcome to SuMu Lifestyle. आज मैं बना रही हूँ नमकीन चावल, जो कि सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। आप वीडियो पूरा देखना और एक बार आप भी ज़रूर इसको ट्राई करना। तो चावल बनाने के लिए मैंने एक साइड तो कढ़ाई में तेल गरम कर रही हूँ और दूसरे साइड मैंने कुकर में चावल चढ़ा दिए हैं। तो चावल जब तक पकेंगे तब तक अपन मसाला बना लेंगे। और ये मसाला तैयार करने के लिए मैंने पत्ता गोभी, हरी मिर्च, प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च और आलू लिए हैं। तड़के में डालने के लिए मैंने तेज़पत्ता, दालचीनी, चार पांच लौंग, काली मिर्च, जीरा, राई और हींग लिया है। अब जब ये तेल गर्म हो जाएगा उसमें जीरा, राई, हींग, तेज़पत्ता, दालचीनी, हरी मिर्च, प्याज ये सब डाल देंगे। पहले तो इन सबको ही डालेंगे और अच्छे से इनको क्या भून लेंगे। तीन चार मिनट के लिए इनको ऐसे फ्राई करेंगे, क्योंकि इससे है ना प्याज का कच्चापन निकल जाएगा। तो थोड़ा सा इसको ढक देंगे और जब तक ये पकते हैं तब तक अपन कुकर में से अपन चावल निकाल लेते हैं। और ये देखिए चावल बिल्कुल एकदम परफेक्ट खिले खिले हुए पके हैं। तो अब अपन है ना प्याज को इनको भी चेक कर लेते हैं और प्याज भी बिल्कुल पक चुके हैं। तो अब इनमें है ना डालेंगे अपन आलू, ओनली आलू डालेंगे। आलू डालने के बाद इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और फिर इनको है ना आलू को अच्छे से पकने देंगे ढक के। अपन आलू को ढक के पकाएंगे तो ये एक दो मिनट में अच्छे से पक जाएंगे, क्योंकि इसमें नमक डला हुआ तो ये गल जाएंगे उससे। अब इसके बाद डालूंगी मैं इसमें पत्ता गोभी, शिमला मिर्च और अब अपन इनको अच्छे से हिला लेंगे और साथ में ना अपन टमाटर भी डाल देंगे, क्योंकि ये है ना ये सब बहुत जल्दी पक जाते हैं। तो इन तीनों को अपन साथ में डालेंगे और इनको अच्छे से हिला देंगे और थोड़ी देर इनको भी पकाएंगे। अब अपन एक कटोरी में पिसा हुआ धनिया, पीसी हुई सौंफ, लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर, ये सब अपन है ना अपने स्वाद के हिसाब से लेंगे। और मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ी सी है ना ये मैगी मसाला डालूंगी, क्योंकि इससे ना स्वाद बिल्कुल एकदम चटपटा आ जाएगा। मैं इसमें ना अब ये नमक भी डालूंगी, क्योंकि मैंने पहले नमक कम डाले थे। तो अब ये ना ये सारे मसाले अपन कढ़ाई में डालेंगे और इनको ना अच्छे से हिला के थोड़ी देर अच्छे से पकाएंगे ताकि इनका कच्चापन सारा निकल जाए। अभी अच्छे से पक चुके हैं और अब इसमें डाल दूंगी मैं सारे चावल और इनको अच्छे से हिला दूंगी। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो करके इसको अपन थोड़ी देर के लिए हिलाएंगे ताकि ये सारा मसाला इसमें चावल में मिक्स हो जाए। और लगभग लगभग अपने चावल पक चुके हैं और लास्ट में मैं इसमें डालूंगी हरा धनिया। चावल एकदम रेडी हो चुके हैं और ये देखो मैं दही के साथ खाती हूँ चावल, मुझे दही के साथ बहुत ज़्यादा पसंद है। आप ना प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि आपको कैसा लगा और ये रेसिपी एक बार आप ज़रूर ट्राई करना, क्योंकि आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। Thank you.